Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Avenue Supermarts के बारे में, जो आप सभी जानते होंगे DMarts के नाम से। और DMart में एक बहुत ही बढ़िया एक ब्रेकआउट आया है और उस पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे। हमने पहले भी मैंने आपको बताया था कि मेरी पोजीशन थी, बट मैंने पोजीशन ऑलमोस्ट डबल हुआ तो मैं निकल गया था। अभी वापस से मेरे रडार, रडार पर आया है DMart और इसके अलावा मैंने आपको काफ़ी सारे स्टॉक्स बताए हैं जहाँ पर कि हमें काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखती है। अभी इनफैक्ट लास्ट वीडियो में मैंने हीरो मोटोकॉर्प के बारे में बताया। हीरो मोटोकॉर्प में भी बहुत ही अच्छा एक ब्रेकआउट आया है और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखती है वहाँ पर भी। इसके अलावा हमने जहाँ जहाँ पर भी बात की है, आप एच में बात करें, बी डी एल में बात करें या फिर आप कोई भी बैंकिंग स्टॉक उठा के देख लें, चाहे वो आप बैंक ऑफ बड़ौदा देखें या फिर कोई भी स्टॉक जहाँ पर कि हमने बात की, यूनियन बैंक काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को चार्ट पर। और अब जो है टाइम आ गया है ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ पे भी ध्यान रखने का। मैंने आपको बताया था कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ में प्रॉफिट बुकिंग आएगी और प्रॉफिट बुकिंग आई भी। और अब जो है वो जो दो रुपये इन्होंने सस्ता किया है पेट्रोल, बट अभी बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब इसका लो बन चुका है, तो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ पे भी ध्यान रखिएगा। मैंने बहुत पहले ही बताया था आईटी में मेरा रुझान थोड़ा सा नेगेटिव हो गया था और मैंने आईटी में अपना प्रॉफिट बुक भी किया था। मैंने आपको बताया था एच सी एल टेक में मैंने अपना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट क्या सारा ही प्रॉफिट बुक कर लिया था। इन्फोसिस मेरा लॉन्ग टर्म बेट है, इन्फोसिस मेरा पोर्टफोलियो कोर पोर्टफोलियो का स्टॉक है, तो वहाँ पर मैं अभी भी बना हुआ हूँ, बट वहाँ पे मेरी बहुत नीचे की मैं बहुत पुराना बना हुआ हूँ और वहाँ पर मैं आगे भी बना रहूँगा। बट जो भी मैंने ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से पोजीशन बनाई थी, जैसे H C L tech, tech Mahindra, वहाँ पर मैं ऑलरेडी निकल चुका था। और मैंने आपको ये सारे ही चीज़ें बहुत पहले बता दी थी, जहाँ पर कि कोई भी आपको नहीं बोल रहा था कि आईटी में प्रॉफिट बुकिंग आएगी। वहाँ पर देखिए मैंने कहाँ पर किस लेवल पर आपको प्रॉफिट बुकिंग बताई थी। तो इसी तरह के आइडियाज़ आपको फ्यूचर में भी देखने को मिलते रहें, इसके लिए आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, सो that जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। तो ये वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग, तो बिल्कुल चिपक के बनी रहेगा एंड तक और बिल्कुल स्किप करके मत देखिएगा। Avenue Supermarts पे हम बात करते हैं। एक मैंने ये ब्लू कलर की लाइन बहुत पुरानी डाली हुई है। ये जो लाइन है ये एक ट्रेंड लाइन है और ट्रेंड लाइन का सपोर्ट हर बार इसने लिया भी है। सिर्फ एक बार ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट तोड़ा है और ये देखेंगे तो आप ये कितनी बार ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लिया है, एक दो तीन चार, और यहाँ पर इसने ट्रेंड लाइन का सपोर्ट तोड़ा था। ट्रेंड लाइन का सपोर्ट तोड़ने के बाद इसने नीचे आया, बट अब फिर से ये ऊपर चलना शुरू हो गया, इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर चला गया है, तो एक अच्छा सिग्नल है। इसके अलावा एक और लेवल है जहाँ पर आप ध्यान रख सकते हैं, जो था 4200 के आसपास। 4200 का ये लेवल जो था, यहाँ पर ही एक अच्छा खासा ये एक लेवल था जहाँ पर कि इसने अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया है और ये ब्रेकआउट काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा दिसंबर 2023 के बाद ये इसने एक ब्रेकआउट दिया है और इसके बाद ये अब इसके ऊपर चलना शुरू हुआ है। तो 4200 के ऊपर जो ये चला है इसका बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि एक ये एक बहुत ही बेहतरीन राउंडिंग बॉटम बनाकर चला है और राउंडिंग बॉटम का जो टारगेट आता है वो आता है ऑलमोस्ट, अगर आप देखते हैं तो 4750 के आसपास। 4750 का टारगेट के साथ इसमें बिल्कुल बने रहा जा सकता है। बट इससे पहले भी एक हर्डल आपको दिख रहा होगा, ये मैंने ग्रीन कलर की लाइन डाली है 4600 के आसपास। तो 4600 भी क्या है वो अभी थोड़ी देर में देखते हैं, बट अभी अगर आप की पोजीशन है बिल्कुल बने रह सकते हैं। आ, मेरी पोजीशन मैंने डाइल्यूट कर दी थी, मैंने सारा प्रॉफिट बुक कर लिया था। हो सकता है मैं वापस से इसमें पोजीशन बनाऊं, तो इसको बिल्कुल अपने financial advisor से डिस्कस किए बिना कोई भी डिसीजन मत लीजिएगा। हालांकि मेरी पोजीशन नहीं है, बट फ्यूचर में पोजीशन बना सकता हूँ बिकॉज मेरे को चार्ट पे काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। इसी तरह से अगर आप देखते हैं अभी स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, अगर आपने हाल फिलहाल में अगर कल ही के दिन पोजीशन बनाई है तो 4200 का एक अच्छा स्टॉप लॉस होगा। अगर आपने पुरानी पोजीशन बना रखी है तो एक four four thousand ninety three rupees का एक स्टॉप लॉस काफ़ी अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर ही इसने एक ब्रेक इवन दिया था, रन अवे गैप दिया था और ये गैप को फिल करेगा तो फिर इसमें नेगेटिविटी वापस से आ जाएगी। तो फोर ज़ीरो नाइन थ्री एक और लेवल है, अगर आप थोड़ा सा निचले स्तर पर बनाई थी पोजीशन 4093 का एक स्टॉप लॉस लगा लीजिएगा। तो ये एक डेली के चार्ट पर पोजीशन हो जाती है। अगर आरएसआई भी देखते हैं तो 76 का आरएसआई तो बहुत ही बढ़िया मोमेंटम बना हुआ है Avenue Supermarts में, और काफ़ी टाइम बाद इसमें ये जो मोमेंटम है वो मोमेंटम वापस जारी हुआ है। तो दिसंबर 2023 के बाद अब ये जाके वापस से उसी लेवल पर पहुंचा है। तो ये डेली के चार्ट पर पोजीशन हो जाती है। एक बार वीकली के चार्ट पर भी दिखा देता हूँ मैं आपको वीकली के चार्ट पर कैसा प्लेस्ड है। तो वीकली के चार्ट पर ये मैंने वीकली के चार्ट पे कन्वर्ट किया है और वीकली के चार्ट पर भी देखते हैं आप तो एक ये जो मैंने 4596 का मैं आपको बता रहा था लेवल और इम्पोर्टेंस वो ये है क्योंकि ये ही एक लेवल था 4596 का जो इसने क्रॉस नहीं किए है सितंबर 2022 से। सितंबर 2022 से लेके अब तक almost one and half years हो चुके हैं। तो 4750 जाने से पहले अभी 4600, 4596 टू बी प्रिसाइज, ये एक इसके लिए हर्डल है। अगर ये निकाल देता है तो फिर इसके लिए बहुत ही अच्छा एक 47 टू 4800 का इसमें एक लेवल देखने को मिलेगा। और वो भी हर्डल कब का है, वो भी पुराना हर्डल है, वो इसने छुआ था ऑलमोस्ट कब, जनवरी 2022, 2022 में छुआ था, तो ऑलमोस्ट दो साल पुराना एक ये हर्डल है। तो ये एक इम्पॉर्टेंस है इस पर्टिकुलर चीज़ की कि ऑलमोस्ट दो साल पुराना ये हर्डल तोड़ने जा रहा है और अभी इसके बीच बीच में मतलब 4596 से पहले अब कोई इसमें हर्डल दिख नहीं रहा है और ये सीधे अब ये नेक्स्ट पड़ाव आता है इसका 4600 तक का। तो ये एक ध्यान रखिएगा। अगर आप वीकली के चार्ट पर भी आरएसआई देखते हैं तो 67 का आरएसआई, तो वो भी एक अच्छा बुलिश मोमेंटम दिखा रहा है। एक बार मंथली के चार्ट पर भी दिखा देते हैं, मंथली के चार्ट पर कैसा प्लेस है, तो मंथली के चार्ट पर भी आपको दिखेगा कि अच्छा खासा एक ये मोमेंटम बना हुआ है। अपने जो जो भी सपोर्ट लिया है, इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके ही ऊपर चल रहा है और अभी एक बहुत ही अच्छी ग्रीन कैंडल से इसने अपने ब्रेकआउट दिया है 4200 के ऊपर। तो अब ये जो भी पोजीशन आपकी बनी हुई है एक बार के लिए इसमें बनी रह सकते हैं। स्टॉप लॉसेज मैंने आपको बता ही दिया है forty two thousand sorry forty two hundred और फोर ज़ीरो नाइन थ्री, ये दो जो स्टॉप लॉसेज की तरह काम करेंगे आपके लिए। और इसमें पहला पड़ाव आपको फोर फाइव नाइन सिक्स और उसके बाद forty seven hundred, forty forty seven hundred to forty eight hundred, ये दो लेवल्स हैं जहाँ पर आप अच्छे से इसमें प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं या फिर इसमें आपको अगर ट्रेल करनी है पोजीशन तो ट्रेल भी कर सकते हैं। अगर आरएसआई भी देखते हैं वीकली के चार्ट पर तो सॉरी मंथली के चार्ट पर तो आरएसआई भी 60 को क्रॉस कर गया है, तो वो भी एक अच्छा इंडिकेशन दे रहा है। तो तीनों ही टाइम फ्रेम पर सो तीनों ही टाइम फ्रेम पर 60 को क्रॉस कर चुका है आरएसआई, तो ये एक अच्छा एक इंडिकेशन है और अच्छे ये दिखा रहा है कि एकदम बुलिश मोमेंटम जारी है Avenue Supermarts में। इसी तरह के आइडियाज़ हमने पहले भी दिए हैं और आपने पहले भी देखे होंगे। अगर आपका कहीं पर अच्छा पैसा बन रहा है, कहीं पर आपके रडार पर कोई अच्छा स्टॉक आया है, वो भी आप मुझे कमेंट में शेयर कर सकते हैं और बिल्कुल हम उसको बाकी अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर करेंगे। तो इसी तरह के आइडियाज़ आपको फ्यूचर में भी देखने को मिलते रहें, इसके लिए आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही है, कंटेंट अच्छा लग रहा है, तो वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.